अब लोग वेख तो मैं चैनल मनिशेक राजपूत आज मैं बहुत खुश हूं क्योंकि जो मेरे वीडियो का रिस्पॉंस आ रहा है बहुत अच्छा आ रहा है आप आप लोग बहुत प्यार कर रहे हैं कमेंट कर रहे हैं मुझे अच्छा लग रहा है कि यानि अब काफी एक् प्यार बनाए रखें तो आपको जैसे कंडिशन पता है कि जब वन के सब्सक्राइबर हो जाएंगे आपको कमेंट करने से तो आपको फायदा हो गई कि आप लेकिन मेरे सब्सक्राइबर फटा-फट वन के करवाईए ताकि जल्दी से जल्दी आप तक पहुच जाए क्यों अब मिलते हैं जिम्मे और जो मैं डेली दिखाता है देखो डेली कोई ना कोई कपड़ा लेगा और उसके साथ बैठा रहेगा हैं चीकू चीकू बोल दो हाँ सबस्त आइस सबस्त वेरी गुड अ हैं चलो फिर मिलते हैं जिम्मे बाधे कि अल्दी अपरी जीकू जाए प्रेटर इस तक शल्दी बाधिकू और रहेगा हैं कि आज एक चीज बताने जा रहा हूं आपको कि जो भी बहुत दिनों से वर्काउट कर रहे हैं जो इंटल मीडियेट है जिनको वर्काउट करते हुए काफी टाइम हो गया है वह इंकलाइन बेंच का अपना एंगल 45 डिग्री पर कर सकते हैं जिससे वह ज्यादा चैस्ट की अपर चैस्ट की मसल को जाता टार्गेट कर सकते हैं वैसे तो इसकी करेक्ट पोजिशन 30 डिग्री हो भी नॉर्मल वर्काउट करते हैं न्यू बिग्नर्स के लिए लेकिन जिनको वर्काउट करते हैं काफे टाइम हो गया है वह 45 डिग्री पर इंकलाइन बेंच प्रेस को ट्राइब करके देखे बहुत अच्छा फरकाता है इससे और टार्गेट मसल भी आनि अपर चैस्ट भ करते हैं करते हैं करते हैं करते हैं परेस्ट टस्ट तो मैं तो ट्राइशेप्स भी करिए चाहिए ट्राइशेप्स तो अब जिम जाने का टाइम हो गया तो मैंने अपने डाइट प्रिपेर का क्या खाऊंगा मैं यह मेरे अंडे यह मेरे फ्रूट्स आज ड्रेगन फ्रूट्स पिया है मैंने और एपल होगे रहे डाल लेता हूं कि भूख लग जाती है सब्सक्राइब जिम से आने के बाद मैं थोड़ी एडिटिंग की थी उसके बाद मैं सो गया था कि इसलिए थोड़ी है वह हो गया बीजी जंदवाजी सी हो रही है अब मैं प्रोटीन बगेरा अपना प्रोटीन बगेरा ले लूँ तुवार प्रोटीन भी खत्म होने वाले भई तो आज का दिन ट्रेनिंग का दिन बहुत अगान बरा रहा है यानि कि बहुत ठका हुआ फिल कर रहा है अभी तो ज्यादा क्लाइंस भी नहीं थे मेरे पास तो मैं ठका हुआ क्यों लग रहा हुए तो आज आज अब लोग यहीं फिनिश करते हैं मिलते हैं फिर कल नई वीडियो के साथ नए मोटिवेशन के साथ तो बने रहे मेरी वीडियो के साथ और मेरा फाइदा उठाए और मेरा चैनल फटा-फट वन तक पहुँचाएं टेक क्यार गुड़नाइट बवाई